Hello everyone, you are welcome to class. और आज हम पढ़ने वाले हैं सिंधु नदी तंत्र। जो सिंधु नदी है उसकी जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं या उसमें मिलने वाली जितनी नदियां हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। और इसमें मैंने आप लोगों को बहुत पहले भी जब हम पढ़ रहे थे, हिस्ट्री भी पढ़ रहे थे, उस टाइम भी मैंने आप लोगों को बताया था, एक फार्मूला बताया था और वो था आपका सांझ को चरस। ठीक है, तो सांझ को चरस, आ, उसमें आपका सांझ, सिंधु, झेलम, चरस में आप लोगों का आ, सतलुज भी आ जाती है। ठीक है, सतलुज, और एक जो है वो आपकी ब्यास नदी आ जाती है। तो आपको नाम तो याद हो गए होंगे और लोकेशन भी आप लोगों को पता होगी जो मैप के अकॉर्डिंग हमने बनाई थी। ठीक है, तो अब हम उनकी थोड़ी सी डिटेल पढ़ेंगे। तो सिंधु नदी को पांच महत्वपूर्ण नदियां हैं, जिनमें एक सबसे पहले झेलम है। झेलम नदी लेह से बेरीनाग के पास में शेषनाग झील से निकलती है। ठीक है, तो शेषनाग को आपको झेलना पड़ेगा। उसके बाद आ गया आपको, इस तरह से आप याद कर सकते हैं इसको, शेषनाग को आपको झेलना पड़ेगा। चिनाब नदी का उद्गम जो है वो हिमाचल प्रदेश से आती है, हिमाचल से चिनाब, और जो रावी है वो भी हिमाचल से निकलती है और पाकिस्तान में जाकर चिनाब नदी में मिल जाती है। ब्यास नदी उद्गम और विलय दोनों भारत में ही होता है। तो अगर ये आप लोगों की क्वेश्चन पूछा जाए कि जो ब्यास नदी है उसका उद्गम और विलय कहाँ पर होता है, तो बिल्कुल यहीं पर, ये हिमाचल से निकलता है और पंजाब में कपूरथला हरिके में सतलुज नदी में मिल जाती है। उसके बाद आती है आपकी सतलुज नदी, ये तिब्बत में मानसरोवर से निकलती है, तो सतलुज मानसरोवर। और अगर बहुत एग्जैक्ट जगह पूछी जाती है तो राकसताल, राकसताल हिमनद से, ग्लेशियर से निकलती है। हिमनद मीन्स ग्लेशियर, राकसताल हिमनद से निकलती है। भारत में हिमाचल प्रवेश प्रदेश में जाती है और बाद में सिंधु नदी लेह में प्रवेश करती है। सतलुज में पंजाब में ब्यास नदी मिल जाती है, जो कि हमने ऊपर देखा कि ब्यास नदी कहाँ मिलती है, सतलुज में मिलती है। आगे चलकर पाकिस्तान में चिनाब नदी से मिल जाते हैं और पहले ही झेलम और रावी मिल चुकी होती है, किससे, चिनाब नदी से। अब अगर हम बात करें कि सतलुज नदी और सिंधु नदी में मिल जाती है और इसे वहाँ पर पंचनद भी कहा जाता है। तो पंचनद आ, क्या है, पंचनद है जो वो आप लोगों का पाकिस्तान में जो आ, एक हम कहें कि मिलने की जो जगह है सारी जो है, तो उसको पंचनद कहा जाता है, क्योंकि पांच नदियाँ मिलती हैं वहाँ पे। सिंधु नदी की सहायक नदियों में उत्तर से दक्षिण का जो क्रम है, अगर आप उत्तर से दक्षिण की तरफ देखेंगे तो वह सांझ को चरस, वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो सांझ को चरस जो है उस फॉर्मूले से आप लोगों के एक और क्वेश्चन ये हो जाता है कि जो उत्तर है ऊपर और दक्षिण में, तो सांझ को चरस, तो आप लोग देखेंगे सांझ को चरस, ठीक है, चरस इस तरह से। तो यहाँ पे आपका देखिए सिंधु नदी में हम क्योंकि याद कर रहे हैं तो झेलम, चिनाब, रावी और चरस में आप लोगों को ये ब्यास बीच में याद रखना होता है।
और मैंने पहले भी आप लोगों को कहा था कि जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो इस तरह से प्रैक्टिस कर लीजिए। ओके, इस तरह से ये आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। तो ये हो गई आपकी झेलम, ये हो गई चिनाब, ये हो गई रावी, ये हो गई आपकी व्यास और नीचे हो गई आप लोगों की सतलुज, इस तरह से। और ऊपर आप लोगों की ये सिंधु नदी है। सिंधु नदी तंत्र में दो नदियाँ तिब्बत से आती हैं। अब तिब्बत से आने वाली कौन सी नदियाँ हैं? सिंधु और सतलुज। सिंधु और सतलुज दोनों कहाँ से आती हैं आप लोगों को याद रखना है। आ, सिंधु और सतलुज में आप लोग एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि जो स से शुरू हो रही है, ठीक है, स से या इंग्लिश में करें तो एस से शुरू हो रही है, तो दोनों के दोनों तिब्बत से आती हैं। ये इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। सिंधु व सतलुज दोनों ही नदियाँ मानसरोवर के निकट से निकलती हैं, लेकिन इनके दोनों के दोनों क्या हैं, अलग अलग ग्लेशियर हैं। सिंधु नदी जो है वो सानो ख्याबाब या सिनकाबाब इसका कहा जाता है, ग्लेशियर है। और सतलुज नदी जो है वो राकसताल हिमनद से निकलती है। चिनाब, रावी और ब्यास, ठीक है, तो चिनाब, राशि, रावी और ब्यास जो है वो हिमाचल प्रदेश से निकलती है। चिनाब जो है वो बारालाचा, तो बारालाचा दर्रा से निकलती है और रावी जो है कांगड़ा ज़िले में रोहतांग दर्रे से, तो रोहतांग आप लोगों को पता होगा, रोहित हमने पिछली जो दर्रे वाली वीडियो की थी उसमें आप लोगों को पता है कि ये हिमाचल में है। और अगला है आप लोगों का रोहतांग दर्रे के पास ब्यास कुंड से, तो ब्यास तो ब्यास कुंड से निकल रही है। तो जो चीज़ें बहुत ईजी हैं याद करना, तीन लेवल पे आप लोग कैटेगराइज कर लीजिए। फर्स्ट रीडिंग में आप लोगों को कुछ चीज़ें जो बहुत ईजी हैं उनको क्या कर लीजिए, उसी टाइम याद कर लीजिए। फिर एक दूसरा लेवल बनाइए कि कुछ चीज़ों को आप एसोसिएट कर दीजिए चीज़ों से, और फिर तीसरी चीज़ें हैं उसे आप लोगों को रटना होता है। तो आप लोगों को पता चल गया है कि पहले ही आपको बारालाचा, रोहतांग और ब्यास कुंड ये तीन चीज़ें पता होनी चाहिए और फिर आप उन्हें मैच कर सकते हैं चीज़ों से। पांचों नदियां जाकर सिंधु नदी में पाकिस्तान के पठानकोट में मिल जाती हैं। तो कहाँ पर मिलेंगी ये? पठानकोट। जो आप लोग ऐसे मैच करेंगे तो आप लोग यहाँ पे एक पॉइंट बना लीजिए और उसका नाम लिख दीजिए पठानकोट, ठीक है। तो पांच नदियाँ मिल रही है, पठानकोट ही जगह का नाम है। तो पंचनद, तो प सारे प से शुरू हो रहा है, प पाँच, प से पठानकोट और पा से इसी को पंचनद कहा जाता है। लेह नामक शहर सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। तो सिंधु नदी के किनारे में कौन सा है? लेह न, लेह शहर है। सिंधु नदी जास्कर और लद्दाख की पहाड़ियों के बीच से बहती है। ये हम जो दर्रा हमने पढ़ा था उसके, उसे आप लोगों को बताया था मैंने उस वाले में भी। श्रीनगर झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है। ये भी पूछा जाता है कि जो श्रीनगर है वो किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है। तो श्रीनगर वाले झेल रहे हैं, ठीक है, श्रीनगर वाले काफ़ी चीज़ें झेल रहे हैं। तो आप लोग इस तरह से याद रख सकते हैं।
शिपकीला, शिपहीला, बार बार मैंने कहा है, बहुत बार आप इसे पढ़ेंगे पढ़ते हुए तो इसे शिपहीला शिपहीला ही आपको बोलना है। ये आप लोगों का हिमाचल प्रदेश में है। और ये सिंधु जो सतलुज नदी है वो कहाँ से? शिपकीला दर्रे से निकलती है। और आगे चलते हैं, इन नदियों को लेकर भारत पाकिस्तान में 1960 में सिंधु जल समझौता हुआ था। तो Indus river Indus river treaty, इसमें क्या है कि जो सिंधु, चिनाब और झेलम है का 20 प्रतिशत जल हम लोग इस्तेमाल करेंगे, और लेकिन रास्ता प्रभावित या अवरुद्ध नहीं कर सकता। कौन? भारत। ठीक है, तो भारत सिर्फ 20 प्रतिशत जल का ही इस्तेमाल कर सकता है, बाकी छोड़ना पड़ता है। पांच नदियां जाकर जो है वो सिंधु नदी में पाकिस्तान के पठानकोट में मिल जाती हैं, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ये रिपीटेड हो चुका है। अब बात करें कि अपोहा तंत्र की बात करें तो इसमें जो टोटल हमारे पास है वो आप लोग देख सकते हैं, हमने ऑलरेडी हम लोग ये सारी चीज़ें देख चुके हैं। तो ये एक शॉर्टकट आप एक सामने आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाएंगी, इसलिए मैंने ये आप लोगों को सेंड किया है। तो देखिए सिंधु नदी तंत्र में आपको सांझ को चरस सारे आ गए हैं। गंगा नदी तंत्र का हम ऑलरेडी फार्मूला देख चुके हैं। अब जो ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र है उसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि दिबांग, लोहित, सुबानरी, मानस, तीस्ता और बराक, ये नदियाँ क्या हैं, ब्रह्मपुत्र में आती हैं आप लोगों की। और इधर आप लोगों की प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं। इसके अलावा आप लोग जब प्रैक्टिस कर रहे होंगे और चीज़ों को याद कर रहे होंगे तो सारी चीज़ें आप लोगों को एक सामने मिल जाएंगी, आपको ढूंढनी नहीं पड़ेंगी। तो ये देखिए आप लोग, ये आप लोगों का पठानकोट हो गया, ठीक है, मिठानकोट यहाँ पे लिखा हुआ लेकिन ये पठानकोट है। तो पठान पठानकोट जो है वो पंचनद आप यहीं पर करेंगे। तो पांचों नदियाँ आप लोगों को पता चल चुकी हैं ये नीचे की तरफ में, ठीक है। और इनका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं कि जैसे ये हो गया आपका यहाँ पे सानो ख्याब हिमनद हो गया, मानसरोवर यहाँ पे हो गया, और राकस ताल से सतलुज निकलती है। तो इस तरह से आप लोग सारी चीज़ें यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं एक ही सामने। नीचे आपको सिंधु नदी तंत्रों के उद्गम स्थल हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, यहाँ पे बस आपको लोगों की लिस्ट है। इसमें एक चीज़ आप लोग ज़रूर याद कर लीजिए कि जो सिंधु नदी है वो आपका टू एट एट जीरो इसकी पूरी क्या है लंबाई है, आप लोगों को ये याद रखना है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे कि जो गंगा नदी तंत्र है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं सारा, तो आप लोग बस प्रैक्टिस कर सकते हैं चीज़ों के वहाँ पर। और इसके बाद आता है आप लोगों का जो ब्रह्मपुत्र नदी है, तो ब्रह्मपुत्र नदी का जो है वो आप लोग यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसी के साथ ब्रह्मपुत्र नदी के बाद अगर हम नीचे की नदियों की बात करें तो प्रायद्वीपीय नदियाँ वो यहाँ पर आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों का है कि एक जो इम्पोर्टेंट नदी है उसको आप ज़रूर याद कर लीजिए, वो है आप लोगों की लूनी नदी। तो लूनी नदी आप लोग देख सकते हैं कि ये कहाँ पर है, आप लोगों की राजस्थान से है और यहीं पर जाकर ये ख़त्म हो जाती है। मीन्स ये कहीं पहुंचती नहीं, जैसे साबरमती साबरमती नदी यहाँ तक समुद्र में चली जाती है। तो सारी की सारी आप लोगों को याद रखनी है।
तो ये यहाँ जाकर क्या हो जाती हैं, अरब सागर में जाकर मिल जाती हैं। लेकिन जो लूनी नदी है वो ऊपर ही आप लोगों की फिनिश हो जाती है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इससे संबंधित जो राज्य हैं चीज़ों से, ये आप लोगों की लिस्ट आप लोगों के पास में है, ये आप लोग याद कर सकते हैं। अगर डिस्टेंस की बात करें तो हमारे पास में ये आप लोगों की क्या है, ब्रह्मपुत्र नदी क्या है, टू नाइन ज़ीरो ज़ीरो किलोमीटर है। सिंधु नदी कितनी है, टू एट एट ज़ीरो है। गंगा नदी है टू फाइव फाइव टू फाइव। तो ये क्या है, इंडिया में सबसे लंबी कौन सी है, गंगा नदी है। बाकी सिंधु नदी क्या है, आ, बाहर तक जाती है पाकिस्तान वाले इलाके तक, और ये आप लोगों का बांग्लादेश तक जाती है। तो ये जो डिस्टेंस है आप लोगों आप लोगों को इनकी लंबाई जो है वो याद रखनी है। तो two nine zero zero, two eight zero zero और टू फाइव टू फाइव आप लोगों को याद रखना है। नीचे कुछ महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उन लोगों उन चीज़ों पर हम बात कर लेते हैं जो फैक्ट हैं। भारत की जो सबसे लंबी नदी है वो गंगा है, लेकिन सबसे बड़ी अगर पानी के मामले में अगर बड़ी आता है तो आप लोगों की ब्रह्मपुत्र नदी को सबसे बड़ी माना जाता है। कावेरी जल विवाद मुख्यतः जिन जिलों के बीच में है, तो जो कावेरी है वो आप लोगों का कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में कावेरी जल विवाद है। मानस नदी उपनदी है, ये ब्रह्म ब्रह्मपुत्र नदी पर है, आप लोगों ने ऊपर देख ही लिया। सबसे अधिक मार्ग बदलने वाली जो नदी है वो कोसी है। अजमेर स्थित अजमेर लूनी नदी के किनारे पर है अजमेर। वह नदी जो राष्ट्रीय मार्ग एन डब्ल्यू पर है, वन पर स्थित है, वो है आप लोगों की गंगा। और भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है, वो है आप लोगों की हुगली। भारत में सबसे बड़ा नदी मुख जिस नदी के मुख पर है वो है आप लोगों की हुगली। तो हुगली जो है वो एस्चुरीज बनाती है। दामोदर भारत की वह नदी जिसे जैविक मरुस्थल कहा जाता है, तो जैविक मरुस्थल किसे कहा जाता है, दामोदर को। कोपली जो है सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की। वह नदी जो उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है महानदी, तो महानदी जो है उड़ीसा में क्या करेगी, अपना डेल्टा बनाती है। सलाल प्रोजेक्ट ये चेनाब नदी से आ, हम कह सकते हैं कि रिलेटेड है। वर्षा जल संग्रहण के तरीके खदी और जोहन भारत के जिस राज्य में प्रचलित हैं वो आप लोगों का क्या है, राजस्थान, क्योंकि वर्षा जल संग्रहण से ही राजस्थान में क्या होता है, काम चलता है। भारत और बांग्लादेश के बीच जिस नदी को लेकर विवाद है वह है तीस्ता। ठीक है, तीस्ता बांग्लादेश और भारत के बीच में, और अगर पाकिस्तान और भारत के बीच में कहा जाए तो सिंधु नदी का जो जल होता है उसको लेकर विवाद होता है, जो कि हमें सिर्फ 20% ही क्या करना होता है, यूज करना होता है। पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण जो नदी है वो है सिंधु नदी। भारत में सबसे बड़ा नदी जो बेसिन है वो गंगा नदी का है। भारत में दूसरा सबसे बड़ा नदी बेसिन ये गोदावरी नदी का है।
पोटामोलॉजी, पोटामोलॉजी किससे संबंधित है? ये नदियों की स्टडी से रिलेटेड है। वह नदी जिसे नर नदी कहा जाता है, ब्रह्मपुत्र नदी, या इसको ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मा का पुत्र, ठीक है, इस तरह से आप लोग इसे याद रखिए, इसे नर नदी कहा जाता है। मेल, भारत की सबसे खतरनाक जो नदी है उसे विश्वामित्र नदी कहा जाता है। बिहार का शोक कोशी नदी को, बंगाल का शोक दामोदर नदी को, और वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा जो कहा जाता है वो गोदावरी को कहा जाता है। तो गोदावरी सबसे बूढ़ी है। भारत की सबसे गहरी नदी वो है आपकी भागीरथी और अलकनंदा। और नील नदी किसे कहा जाता है? ये ब्रह्मपुत्र को भी कहा जाता है, जो कि ब्रह्मा का पुत्र जिन्हें कहा जाता है। पांच नदियों की भूमि कहा जाता है पंजाब को। पंजाब, पन से मीन्स पांच और जाब मीन्स होता है नदी। अलमाटी बांध, अलमाटी कृष्णा नदी पर है। तो इसे कैसे याद करना है आप लोगों को कि जो है जब कृष्ण भगवान बहुत छोटे थे तो उन्होंने क्या किया था, माटी खाई थी। तो आप लोगों को पता है उन्होंने फिर मुंह खोला था, राइट। तो अलमाटी, ठीक है, तो कृष्णा नदी पर। खून की नदी किसे कहा जाता है? लोहित नदी को। तो लोहित मीन्स ही ब्लड होता है, ठीक है, लोहित। हगरी जो है वो सहायक नदी है तुंगभद्रा की, और गंगा की सहायक नदियों का पश्चिम से पूर्व और पूर्व का क्रम जो है तो वो आप लोग देख सकते हैं, यमुना, घाघरा, सोन, गंडक और कोसी। तो आप लोगों को जो शॉर्टकट याद करवाया था उसी तरीके से आप इसे देख सकते हैं। वही नदियाँ जिनका उद्गम अमरकंटक की पहाड़ियों से होता है, तो नर्मदा, सोन और महा महानदी, ये ये काफ़ी बार पूछा जाता है। तो अमरकंटक से कौन है? नर्मदा, सोन और महानदी। तो इसे आप लोगों को किस तरह से याद रखना है? अमर सोनम, अमर सोनम, ठीक है। तो सोनम क्या है? बहुत अमर है, तो आप लोग याद रख सकते हैं सोन और फिर नर्मदा और फिर महानदी। वह नदी जो विश्व और सतपुड़ा की श्रेणियों के मध्य गुजरती है वह है आपका नर्मदा। नर्मदा जल न्याय जल विवाद न्यायाधिकरण जिन राज्यों के बीच जल के बंटवारे के लिए गठित किया गया वो है आपके गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश। तो सिंपली इसके लिए एक ना, नाम याद रख लीजिए आप लोग, गुमराम, गुमराम, ठीक है, गुमराम आप लोगों को याद रखना है नर्मदा जल विवाद के लिए। उसके बाद है दक्षिण भारत की जो गंगा कहा जाता है वो गोदावरी को कहा जाता है, और जो गोदावरी है उसे वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र बारह मासी नदी है, मीन्स जो बारह महीने चलती रहती है प्रायद्वीप में, तो वो है आपकी कावेरी। कावेरी पूरे बारह महीने चलती रहती है। उत्तर पूर्वी भारत में बहने वाली एकमात्र राष्ट्र पारीय नदी है वो आप लोगों की ब्रह्मपुत्र है।
भारत में जिस नदी को खुला नाला कहा जाता है वो है यमुना, खुला नाला यमुना, और यमुना में बहुत ज़्यादा गंदगी भी है। जोग प्रपात कहाँ पे है? ये आपका शरावती नदी पर है। तो जोगी, शरारती जोगी, इस तरह से आप लोग याद रख लीजिए इसको, जोगी शरारती शरारती जोगी। सियाचिन ग्लेशियर से निकलने वाला जल जिस नदी का प्रमुख स्रोत है वो है आपका नुब्रा नदी, बहुत छोटी नदी है। और दूध गंग दूध गंगा नदी स्थित है, ये आपकी जम्मू कश्मीर में है। दो नदियों के बीच की जो उपजाऊ मैदान कहा जाता है उसे दोआब कहा जाता है। जैसे पंजाब में आब आता है तो पंजाब मीन्स पांच नदियां का दो आब, दो के बीच का। जब नदी मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो वो मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है, जिसे कहा जाता है विसर्प। कि मीन्स जब वो मैदान में आएगी तो इस तरह से बहने लगती है, तो आ, उसे हम कहते हैं विसर्प। और वह प्रक्रिया जो नदी के तरुणावस्था में होती है, घाटी को गहरा करना, मीन्स जब आ, कोई नदी बहुत शुरुआत में होती है तो वो क्या करती है, बहुत तेज़ी से बहती है, तो उसमें जो भी घाटियाँ बनती हैं, वैलीज बनती है, वो बहुत गहरी बनती है। इंदिरा गांधी सागर बांध कहाँ पर है? ये आपका कावेरी नदी पर है। आइजोल प्लावंग नदी के के तट पर है और भारत की सबसे लंबी सहायक नदी जो है वो यमुना नदी है। तो इतने फैक्ट आप लोग रिपीटिशन कर सकते हैं इन चीज़ों का, और आप चाहें तो इसके लिए भी माइंड मैप बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो होपफुली कि आपको इस पीडीएफ से पूरी हेल्प मिलेगी जो नदियां हैं उनको लोकेट करने में और जो फैक्ट हैं उनको याद करने में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।